अगर आप नौकरी से तंग आ गए हैं और किसी तरह का बिजनस शुरू करना चाहते हैं तो हम आपके लिए फिर से एक नए आइडिया लेकर आई हैं यह एक ऐसा बिजनस है जिसमें प्रोडक्ट की डिमांड हर वर्क के लोगों में बनी हुई है गाउं हो या शहर इस प्रोडक्ट की जबरदस्त डिमांड रहती है हम बात कर रहे हैं साबुन बनाने वाली फैक्टरी यानि साबुन मेनफेक्चरिंग यूनिट के बारे में इस बिजनस में मशीन की मदद से साबुन बनाई जाते हैं उन्होंने बाजार तक पहुंचाय जाता है हाला कि कई लोग हैंड मेड साबुन बना कर भी बाजार में बेचती हैं अच्छी बात ये है कि छोटे स्थर पर भी इस बिजनस की शुरुआत की जा सकती है साबुन बाजार को उसके उप्योग के अधार पर अलग-अलग कैटेगरी में बाटा जा सकता है जैसे की लॉंडरी सोप, ब्यूटी सोप, मेडिकेटिड सोप, किचन सोप, परफ्यूम्ड सोप मांग और बाजार को ध्यान में रखते हुए, इन में से किसी भी कैटेगरी के लिए अपने उत्पाद तयार कर सकते हैं आज के समय में साबुन के डिमांड छोटे शहरों से लेकर बड़े शहरों कस्मों और गाउं में होती है ऐसे में साबुन बनाने का बिजनस आपके लिए फायदे मत हो सकता है बहुत कम पैसों में आप साबुन की फैक्टरी खोल सकते हैं इस बिजनस को शुरू करने के लिए मोधी सरकार की मुद्रा स्कीम के तहत आपको 80% लोन मिल सकता है मुद्रा स्कीम के तहत लोन लेने के कई फाइदे हैं किंद्र सरकार की मुद्रा स्कीम प्रोजेक्ट प्रोफाइल के अनुसार आप एक साल में करीबन 4 लाख किलू का कुल प्रोडक्शन कर सकेंगे इसकी कुल वैल्यू करीबन 47 लाख रुपे होगी कारोबार में सभी तरह के खर्च और अन्य देंदारियों के बाद आपको 6 लाख रुपे यानि हर महीने 50,000 रुपे का शुद्ध मुनाफ़ा होगा साबुन बनाने की युनिट लगाने के लिए आपको कुल 1500 वर्क फीट की जुरूरत होती है इसमें 500 वर्क फीट ढखा हुआ और बाकी बिना ढखा हुआ जगा चाहिए सभी तरह की मशीनों समेत इसमें 8 तरह की उपकरण लगेंगे प्रोजेक्ट रिपोर्ट की अनुसार इन मशीनों को लगाने में कुल 1,00,000 रुपे का खर्च आएगा बाकी की रकम आप मुद्रा स्कीम के तहत लोन पर ले सकते हैं ब्यूरे रिपोर्ट साच कहूं